आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो सब्क्राइब कर दीजिए आज मैं आपको बड़ी ही सुन्दर कहानी सुना रही हूँ तो हमें 12 महिने जो है कठा कराने का पुन प्राप्ट होता है एक सेढ़ी थे उनके यहाँ चार बेटे थे टीन बेटे तो खुम मेहनत करते थे पर छोथा आल शी था इसलिए उसके यहाँ फोड़ी गरीवी रहती थी अब वो चौती पत्नी जो चौती भ़ुती बहुत दुखी रहती थी क्योंकि उसका पती भोतालती था बहुत कम कमाता था अब तीन भभु में बड़ी सुखी थी और उनका घर परिवार भी अच्छा था वो मायके से भी खूब चंपन्न थी और चवथी बहु का माय का था ही नहीं, उसके मापाप मर गए थे, किसी तरह मामा ने उसकी साधी कर दी थी, इसलिए उसका पती उसको वालची ही मिला था, बहुत दुखी रहती, अब सरत पूर्ण मासी का दिन आया, सरत पूर्ण मासी के दिन सब बहुों ने अपने अपने डड्डू बना लिए, उनके माय के से खुब जेबर और कपड़े आये, उन्होंने अच्छे सुन्दर सुन्दर कपड़े और गहने पहन लिए, अब बहु के पास कुछ भी नहीं था, बहु दोड़ी दोड़ी सास के पास गई, और कहने लगी कि हमारे लिए डेड़ पाव खुबा, डेड़ पाव सक कर लिया दो, तो हम सत्तनारण भगवान की पूजा करने, सास ने खुब बाते सुनाई, एक तो माय के में कोई नहीं है, और दूसरा पती भी जालती है, उससे कुछ कहती ही रही है, और तीस जो है, अपनी जिठानियों के संग पूजा करने, राम रक्षमन के मंदर में गई, पर बहुत दुखी थी, आत्मा बहुत दुखी थी, उसने भगवान की पूजा की, और जो है, भगवान को भोग भी लगाया, एक लड़्डू वहाँ, चत्तनारण भगवान के मंदर में चड़ा दिया, राम रक्षमन के मंदर में, जब पूजा करके लोट रही थी, तो उसने जिठानियों से कहा, बहन तुम चलो, मैं दो मिनट मंदर में बैठके आती हूं, तो जिठानियां हसने लगी, और कहने लगी, मौर का, कहा जाओगी, माय का है ही नहीं है, या तो घर म गुसी रहोगी, या फिर मंदर में बैठ जाओगी, ठीक है ठीक है बैठ जाओ, हम लोग जाती है, तो उसकी जिठानिया चली गई, बहु बहु बहुत दुखी थी, बैठ गई, वहीं एक पीपल का पेड़ था, वहां जाकर रूने लगी, उस पीपल की पेड़ में एक बा बहु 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 तो भै कहने लगी, यही तो मेरे रोने का कारण है, कि मेरे माई के में कोई नहीं है, मेरे माबाप बच्पन में ही खतम हो गए, मामा ने पाला पोसा और एक आलसी लड़के से मेरी शादी कर दी, जो कुछ कमाता ही नहीं है, इसलिए मेरे घर में सब लोग मुझे बहुत ही बा तो मेरे भाई हुए, तुम हमारी बहन हो गई, तो उसने का सच, उनने का सच, तुम्हारी साथ ने डेल पाव खोबा, डेल पाव सखकर नहीं लाके दिया, तो मैं अगले सराट पूरमासी को इतना लाओंगा, इतना लाओंगा, कि तुम्हारा जीवर आराम से कट जाएगा बहुत खुशी हुई और खुशी खुशी अपने ससरा लोट के आ गई, तो जिठानिया चड़ाने लेंगे, कौन मिल गया था, इतनी खुश के हो, भगवान ने आके डरसन दे दिये थे क्या, भगवान की जो है, तो मरादना करती रही, तो भगवान ने हो सकता तुम्हें बरदान कुछ दे दिया हो, भगवान ने तुम्हें भाई आई तो नहीं दे दिया, उसने कुछ नहीं कहा, भई अपने घर के काम में लग गई, दीरे दीरे साल गुजर गई, सरत पूनमासी का दिना आया, कार्टिक पूनमा आई, और सब जिठानियों ने जल्ली जल्ली अ अपना माईके से आया हुगा, जेवा पहन लिया, और अच्छे बड़िया खोबा के लड़ू बना लिये, क्योंकि उनके पती ने तो खोबा लाकर रख दिया था, खोबा उसकर, अभी है सोच रही थी, कास हमारा भाई या जाता, कास हमारा भाई या जाता, उसने कहा तो थ कि हम अगली प्रूण मा को जरूर आएंगे बहन, अब वैस सोची रही थी, बार बार दरवाजे की तरफ देख रही थी, तो जे ठानिया हतने लगी, अरे तो मारा ने कम्मा पती कहा कि खोबा सक्कर लाकर देगा, जाओ सास्ते मांग लो, और सास्ते मंगा लो, तभी उसका भाई आया, और खूब सारा गाड़ी भराबर आकर धन लाया, खूब सारा जेवल लाया, कपड़े लाये, मोहरे लाये, और पढ़िये सुंदर सुंदर हाल लाया, और खोबा सक्कर लाया, तो जल्दी से गई, कहने लगी, जिठानी, देखो हमारा भाई आगया है, तो उसन बहन ने लगी, नहीं हमारा भाई है, तो बहन ने देखा, सास ने देखा, जिठानीों ने देखा, उसके पती ने भी देखा, तो बही आया, बड़ा सुंदर भाई, और खूब सारा जेवल सामान सब लेके आया, तो उसने कहा, उतार लो, जिठानीों ने जल्ली सामान उता इतना सामान आया कि जिठानियां उतार उतार कर ठक गई सारी जिठानियों के लिए जिवर लाया कपड़े लाया और सब के लिए खुआ सक कर भी लाया सास के लिए भी कपड़े लाया पती के लिए भी कपड़े लाया सब के लिए जेट ससूर सब के लिए कपड़े लाया और स हम इसकी मौसी के लड़के हैं हम दूर विदेश में रहते थे अभी हम आए तो हमें मामा ने बताया कि तुम्हारी बेहन की शादी हमने फला फला गाओं में कर दी है तो हम सीधे चली आए आज सरत पूर्ण मासी का दिन है ना आज तो सब बेहने अपने अपने लड्डू की पूजा करती है तो हम भी अपनी बेहन के लिए सब कुछ लेके आ गए बहन बहुत खुश हुई उसने तुरंट जल्डी से जाकर खोबा सककर से लड्डू बनाए और उसके छह पेड़े किये एक भगवान के मंदर में चढ़ाने के लिए एक तुल्टी के लिए एक पती के पती के लिए एक सहीलियों के लिए नामल है तो तुल्टी से ही बदल लेना चाहिए इस तरह उसने छह जल्डी से पेड़े बनाए और जाकर सबसे महंगी साड़ी पहन लिए सब जिठानियों से सुन्दर साड़ी थी उसकी और नौलक हाहार अच्छे बड़ी अज्ड़ी जेवर पहन के वैसा धर्च के और जब जिठानी के संग को खड़ी हो गई तो जिठानियों ने कहा चलो भाई अपन पूजा करके आते हैं और वैसा तनार के भगवान की पूजा करने गई और उसने उस मंदर में बैठके पूजा की और जिठानियों से कहा कि बेहन तुम च यह प्रभु इस तरह सबकी लाज रखना नाग दिवता आ गए और उसने उनको दूद पिलाया दूद पिलाके उनकी पूजा की यार्ती की और कहा भाई आप हमेशा हमारे लिए जो है सरत पूनमासी के दिन खोवा और सक्कल लेकर ही आजाया करो भाई ने कहा भेहन तुम चि का लगाने आने लगे और सरत पूनमासी के दिन तो वो खूब सारा जेवर सामान सब लेकर अपनी बहन को लड़ों की पूजा कराने आते भगवान सबको ऐसे भाई दे और हमें सत्तनान स्वामी बाबा की पूजा करके और रोज कहानी तुलसी के पेड़ के नीचे कहना चा आए राम लक्षमन के लड़ों की तो जितना अपन हम बारही महने सत्तनान भगवान की कठा करवाते हैं पूणमासी को उतना ही फल रोज की कहानी कहने से हमें प्राप्त हो जाता है सत्तनान के भगवान की पूजा कार्टिक मास की सरत पूणमासी के दिन की जाती है उस दन ह लड़ों की पूजा अवस ही करना चाहिए जो भी हो हमें भगवान के लिए डेड़ पाव खोवा डेड़ पाव सक्कर मंगा कर कोई खर्चा नहीं है और पूजा करना चाहिए उद्रद करना चाहिए तो भगवान सबी मनों कामनाओं को पूर्ण करते हैं जैसे भिया उसको मि रापतो बोलो सत्तनारान स्वामी बाबा महराज की जैए